हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, कोविड महामारी पिछले एक साल से भी अधिक समय से चल रही है और अभी भी इसके ऊपर पूरी तरह से काबू नहीं पाया गया है। और इसका सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ा है वो हमारे education system के ऊपर पड़ा है। अधिकांश स्कूल लंबे समय तक लॉकडाउन में रहे हैं और कुछ स्कूल्स अभी भी संघर्ष कर रहे हैं for the continuation of this teaching learning process. अब क्योंकि कई राज्यों ने स्कूलों को फिर से खोलने का फैसला किया है, वहीं दूसरी ओर कुछ ऐसे स्कूल्स हैं जो स्टूडेंट्स का वेट कर रहे हैं, अभी भी उनका जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो अभी कंटिन्यूएशन के अंदर नहीं आया है। और अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो कई ऐसे पेरेंट्स भी हैं जो अपने बच्चों को स्कूल भेजने से हिचकिचा रहे हैं और अभी भी online education को ही पसंद कर रहे हैं जब तक सिचुएशन पूरी तरह से काबू में नहीं आ जाती। सो, इसी संदर्भ में CBSE Microsoft Education and Tech Avant-Garde, यानी जो Global Training Partner है Microsoft का, उन्होंने एक पहल की है to educate the schools. To educate the schools means जो भी स्कूल्स में जो टीचर्स हैं उनको Hybrid Learning पर ट्रेनिंग दी जाए, जिससे कि जो भी टीचिंग-लर्निंग प्रोसेस का इस Pandemic टाइम में नुकसान हुआ है उसकी भरपाई की जा सके। अब इस ट्रेनिंग से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमारी जानकारी में होने चाहिए वो इस प्रकार हैं कि सबसे पहले तो हमें मालूम होना चाहिए कि कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यानी क्या क्राइटेरिया यहाँ पर निश्चित किया गया है कि इस Training Program को Attend किया जा सके। Second, how to enroll yourself for the training, यानी जो भी Training Program है उसके स्टार्ट होने से पहले यहाँ पर जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं उनका एनरोलमेंट या रजिस्ट्रेशन किया जाएगा, तो वो रजिस्ट्रेशन करने का तरीका क्या है। तीसरी चीज, जो लास्ट डेट है इस एनरोलमेंट की वो क्या रखी गई है, क्या निश्चित की गई है। How to join the training program, यानी Training Program कैसे आपको ज्वाइन करना है, the complete procedure I will tell you. Duration of the training, यानी कितने दिन की ये टोटल ट्रेनिंग है और उसमें जो टाइमिंग रहेगा वो क्या रहेगा पर डे का, और पूरी ट्रेनिंग successfully कंप्लीट होने के बाद में जो सर्टिफिकेट है वो कैसे हमको ऑब्टेन करना है, और कौन सा प्लेटफॉर्म, यानी जूम है या फिर यूट्यूब है या कोई अदर प्लेटफॉर्म है या फिर Microsoft टीम्स है, कौन सा प्लेटफॉर्म यहाँ पर हमको ट्रेनिंग के लिए यूज करना है। And the last one is batch wise dates of the training program, यानी यहाँ जो भी एनरोलमेंट प्रोसेस है उसमें जब भी हम एनरोल करेंगे तो हमारे को एक सीक्वेंस नंबर मिलेगा और उसी सीक्वेंस नंबर के हिसाब से यहाँ पर जो बैच बनेंगे टोटल थ्री बैचेस के अंदर ये ट्रेनिंग कराई जाएगी। So coming to the first point कि हु कैन पार्टिसिपेट, तो इसके लिए मैं बताता हूँ कि पार्टिसिपेट कौन कर सकता है। एनी स्कूल, चाहे वो CBSE से एफिलिएटेड हो या आईसीएसई से एफिलिएटेड हो या कोई भी अदर बोर्ड से एफिलिएटेड हो, इस ट्रेनिंग के अंदर पार्टिसिपेट कर सकता है। और उसमें जो लिमिट है वो क्या है कि हर स्कूल से सिर्फ दो ही टीचर जो हैं ट्रेनिंग को Attend कर सकते हैं। और उसमें भी अगर एक थोड़ी सी रिक्वायरमेंट यहाँ पर रखी गई है कि यहाँ पर सब्जेक्ट डजेंट मैटर कि कोई टीचर क्या सब्जेक्ट पढ़ा रहा है, किसी भी सब्जेक्ट के टीचर इस ट्रेनिंग को Attend कर सकते हैं, लेकिन रिक्वायरमेंट क्या है, the knowledge of technology, basic knowledge थोड़ा सा technology का होना चाहिए, means using the electronic gadgets. अब अगले सवाल को देखें, how to enroll yourself, that is very much important कि हमको एनरोल कैसे करना है। सबसे पहली बात तो मैं यहाँ पर बता दूं कि जो पार्टिसिपेंट हैं वो डायरेक्टली यहाँ पर एनरोल नहीं कर सकते, जो भी एनरोलमेंट होगा या रजिस्ट्रेशन होगा वो स्कूल के थ्रू ही होगा।
सो स्कूल अगर एनरोल कर रहा है तो स्कूल के अंदर भी कौन एनरोल करेगा, या तो head of the institution participant को एनरोल करेगा, या जो भी एडमिन इन चीजों को मैनेज कर रहा है वो यहाँ पर एनरोल कर सकता है यूजिंग द लिंक। यहाँ पर एक लिंक दे रखा है S T T P S colon slash slash forms dot office dot com. इस लिंक को क्लिक करने के बाद में आप उसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, एनरोलमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर इस स्क्रीन पे ये क्लिक नहीं होगा क्योंकि ये क्लिकेबल फॉर्म के अंदर नहीं है। सो ये जो लिंक है you can find in my description of the video, वहां पर आप क्लिक करके एनरोलमेंट प्रोसीजर को कैरी ऑन कर सकते हैं। तो जब आप इस लिंक को क्लिक करेंगे you will be diverted to a web page. वो वेब पेज दिखने में कुछ इस तरह का होगा, that is hybrid learning training program. और जैसा कि मैंने पहले बताया था कि जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो डायरेक्टली एनरोल नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पर स्ट्रिक्टली लिखा हुआ है applications will be considered only if the nomination of the participant is done by head और the admin of the institution. यानी यहाँ पर स्कूल को माध्यम रखा गया, स्कूल के थ्रू ही एनरोलमेंट प्रोसीजर कंप्लीट होगा। कौन-कौन सी डिटेल्स वहां पर पूछी जाएंगी, सबसे पहले तो स्कूल की इंफॉर्मेशन, यानी स्कूल का जो नाम है वो क्या है, स्कूल कौन से सिटी में सिचुएटेड है, कौन से स्टेट के अंदर आता है वो स्कूल, स्कूल का कंप्लीट एड्रेस क्या है, स्कूल का जो भी एफिलिएशन नंबर है वो क्या है, स्कूल का email ID, that is very much important, तो ये आप जो जेन्युइन ईमेल आईडी है वो यहाँ पर प्रोवाइड करें। फिर उसके बाद में स्कूल कौन से बोर्ड से एफिलिएटेड है, CBSE से है, आईसीएसई से है, आईबी बोर्ड से है, या फिर कोई अदर स्टेट बोर्ड हो। अगर यहाँ पर अवेलेबल नहीं तो यहाँ आप ऑप्शन में लिख करके और डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं। School contact number, number of students, कितने स्टूडेंट्स स्कूल के अंदर रजिस्टर्ड हैं, name of the contact person, यानी जो भी इस रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को या एनरोलमेंट प्रोसेस को देख रहा है उस पर्सन का नाम और पर्सन का contact number. Then the designation of the person जो इस, अ, एनरोलमेंट प्रोसीजर को देख रहा है, या फिर एडमिन है या फिर मैनेजमेंट मेंबर है, और अगर कोई और डेजिग्नेशन है तो हम यहाँ पर टाइप करके मेंशन कर सकते हैं। Then 5 details for the participants, यहाँ पर मैंने बताया कि यहाँ पर दो पार्टिसिपेंट्स हो सकते हैं, तो जो भी है पार्टिसिपेंट का नाम हमको यहाँ पर प्रोवाइड करना है, उसकी क्वालिफिकेशन प्रोवाइड करनी है, डेजिग्नेशन क्या है पार्टिसिपेंट का वो हमको यहाँ पर लिखना है। तो ईमेल आईडी भी हमारे को यहाँ प्रोवाइड करनी है क्योंकि आगे का जो प्रोसीजर है वो ईमेल आईडी के थ्रू ही कैरी आउट होगा। और यहाँ पर फिर contact number of the participant 1, and the same things will be asked for participant 2, name, qualification, designation and all these things will be asked. So ये सारा करने के बाद में आपको इस फॉर्म को सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद में जो भी डिटेल्स हैं उसकी आप एक हार्ड कॉपी यहाँ से प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, that can be use for the further reference. After the enrolment, ये यहाँ पर लास्ट डेट क्या है एनरोलमेंट की, तो लास्ट डेट यहाँ दे रखी है 5th November 2021, यानी 5th नवंबर से पहले या 5th नवंबर तक स्कूल अपने जो भी टीचर्स हैं उनको एनरोल कर सकता है। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि जो भी हमारा एनरोलमेंट होगा, जिस सीक्वेंस में एनरोलमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर बैचेस डिवाइड किए जाएंगे, यानी जो पहले एनरोल होगा उसको पहला वाला बैच प्रोवाइड किया जाएगा।
अब नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हमको ये Training Program जो है वो कैसे ज्वाइन करना है, यानी ये वेबिनार को कैसे ज्वाइन करना है। सो, पहली चीज़ तो मैं यहाँ पर बता दूं कि जो भी वेबिनार यहाँ पर कंडक्ट होने वाला है वो Microsoft Team live meeting platform पर कंडक्ट होगा और इसको Attend करने के लिए जो भी लिंक है वो जो भी पार्टिसिपेंट है उसके ईमेल आईडी के ऊपर एक दिन पहले ही भेज दिया जाएगा। उस लिंक को क्लिक करके इस Training Program को Attend किया जा सकता है। अब जो ड्यूरेशन है इस ट्रेनिंग की वो क्या है, तो यहाँ पर जो ड्यूरेशन है, ये जो पूरा Training Program है वो फाइव डेज का Training Program है और यहाँ पर और एक दिन में वन आवर थर्टी मिनट्स की यहाँ पर ट्रेनिंग होगी, यानी टोटल नाइन्टी मिनट्स की ट्रेनिंग पर डे यहाँ पर होगी। और अगली बात that is the certification process, यानी आपको सर्टिफिकेट कहाँ से मिलेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर यह है कि जो भी teachers हैं या पार्टिसिपेंट्स हैं जिन्होंने पूरा का पूरा जो Training Program है वो successfully कंप्लीट कर लिया है, यानी फाइव डेज की ट्रेनिंग होने के बाद में नेक्स्ट डे यहाँ पर एक टेस्ट लिया जाएगा और उस टेस्ट को क्लियर करने के बाद में you will be certified और जो भी सर्टिफिकेट है that may be send to the registered email ID जो आपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के टाइम में प्रोवाइड की थी। Now the platform to be use for training, यानी कौन से प्लेटफॉर्म पे ये ट्रेनिंग होगी वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि Microsoft Teams live meeting पे ये ट्रेनिंग होने वाली है। Now batch wise dates of training program, यानी कि बैच नंबर वन की ट्रेनिंग कब होगी, बैच नंबर टू की ट्रेनिंग कब होगी, बैच नंबर थ्री की ट्रेनिंग कब होगी। तो बैच नंबर वन की बात करें तो यहाँ पर ट्रेनिंग जो स्टार्ट होगी वो फिफ्टीन नवंबर से स्टार्ट होगी और नाइनटीन नवंबर तक ट्रेनिंग चलेगी, यानी फाइव डेज। और जो टेस्ट होगा उसकी डेट क्या है, नेक्स्ट, यानी ट्रेनिंग कंप्लीट होने के नेक्स्ट डे आपका यहाँ पर टेस्ट होगा, that is twenty November two thousand twenty one. इसी तरह से बैच नंबर टू है, उनका जो ट्रेनिंग होगा वो ट्वेंटी सेकेंड नवंबर से लेकर ट्वेंटी सिक्स नवंबर तक होगा और उनका जो टेस्ट होगा वो ट्वेंटी सेवन नवंबर two thousand twenty one को कंडक्ट कराया जाएगा। सो बैच नंबर थर्ड की बात करें तो उनकी ट्रेनिंग जो होगी वो ट्वेंटी नाइन नवंबर से थर्ड दिसंबर तक, यानी फाइव डेज अगेन, और यहाँ पर जो टेस्ट होगा वो नेक्स्ट डे यानी फोर्थ दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन को कराया जाएगा। सो, जो भी आपके क्वेश्चन या क्यूरीज हैं आप इस वीडियो के कमेंट के अंदर डाल सकते हैं। I will try my best to reply the queries. तो thank you very much for watching this video. अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you very much again.